लालू जी का जन्मदिन है और ये देखिए तमाम बड़े बैनर पोस्टर्स लगे हैं और ये यही उनका आवास है जहाँ वो रहते हैं। और सोचिए कौन है वो लोग जो लालू यादव को ललुआ, बाबा साहेब को अंबेडकर ऐसे बोलता है, उससे उसकी माइंडसेट पता चलता है। आप तो हिंदू हैं,
बिल्कुल हिंदू हूँ।
तो हिंदू तो बीजेपी के साथ।
बीजेपी के लोग नफरत फैलाते हैं, हिंदू
अरे हिंदुओं की पार्टी बीजेपी है।
वो नकली हिंदू है।
ये बिहार वाले यादव हिंदुओं को क्या चाहिए? मतलब उसको अयोध्या मंदिर बन गया वो खुश नहीं है, महाकाल का दरबार सज रहा वो खुश नहीं है।
धर्म नहीं, पहले हमारा पेट है तो पेट के लिए कुछ चाहिए, अन्न चाहिए, रोटी चाहिए, कपड़ा चाहिए, मकान चाहिए कि हम जाएंगे मंदिर में पत्थर का घंटा बजाने।
तो वो जो जो अभी बाबा आए थे पटना में, उन्होंने कहा कि हम हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, तो उससे आपको, आप भी हिंदू हैं, कलावा बाने हो, तो आपको हिंदू राष्ट्र से क्या दिक्कत?
वो बाबा नहीं, वो तो नेता है। हमको लगता है कि भाजपा से हम तो कहेंगे कि उसको 2025 का मुख्यमंत्री चेहरा चेहरा उम्मीदवार खड़ा कर देता कि भाजपा में तो कोई नेता नहीं है।
कहाँ से? मध्य प्रदेश से।
अरे मध्य प्रदेश का बिहार से ही कर दे कि हम बिहार फिर आएंगे तो बाबा मुख्यमंत्री का चेहरा हो जाए। क्या को तो नेता है, बाबा नहीं है। जब हमारे बाबा दादा कहते थे कि हम लोगों को खटिया पर बैठने नहीं दिया जाता था,
यादवों को कौन खटिया पर नहीं बैठने देता?
यही जो बड़े बड़े जतिया है, जो भाजपा जी आप लोग कह रहे हैं कि वो लोग अपने आप को हिंदू समझते थे।
बिहार में सोशल जस्टिस की जमीन कैसे तैयार हुई है और उसमें लालू यादव की क्या भूमिका रही है और यहाँ के हिंदू कैसे सोचते हैं, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। जब न्यूज़ रूम में मैं आज देख रहा था, शोएब जामई हो या तमाम मुस्लिम पैनलिस्ट और सवर्ण हिंदू पैनलिस्ट होते हैं और वो धर्म बचाने की लड़ाई लड़ रहे होते हैं, लेकिन बिहार के हिंदू कैसे सोचते हैं, खासकर जो पिछड़ा, दलित, आदिवासी, किसान कम्युनिटी है, वो हिंदू कैसे सोचता है, वो बात करवाऊंगा। लालू जी का जन्मदिन है और ये देखिए तमाम बड़े बैनर पोस्टर्स लगे हैं और ये यही उनका आवास है जहाँ वो रहते हैं। और सोचिए कौन है वो लोग जो लालू यादव को ललुआ, बाबा साहेब को अंबेडकर ऐसे बोलता है, उससे उसकी माइंडसेट पता चलता है। क्या नाम है?
राम बाबू राय।
राम बाबू राय। तो आप तो हिंदू हैं,
हम्म, बिल्कुल हिंदू हूँ।
तो हिंदू तो बीजेपी के साथ।
ये कौन बोला कि बीजेपी के साथ हिंदू है? बीजेपी के लोग नफरत फैलाते हैं, हिंदू
अरे हिंदुओं की पार्टी बीजेपी है।
वो नकली हिंदू है, हम लोग असली है। इसलिए हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई हम लोग सबको लेकर चलते हैं। यही भाजपा के लोग हिंदू के नाम पर जो देश में जहर घोलने का काम कर रही है, हिंदू मुस्लिम को लड़ाने का काम कर रही है, वो कैसे हिंदू है? हिंदू उसको कहा जाता है जो
ये ये बिहार वाले यादव हिंदुओं को क्या चाहिए? मतलब उसको अयोध्या मंदिर बन गया वो खुश नहीं है, महाकाल का दरबार सज रहा वो खुश नहीं है।
क्या भगवान के नाम पर, मंदिर मस्जिद के नाम पर क्या लोग जीवित रह सकते हैं क्या?
अरे धर्म जो है ना जीवन से ज़्यादा बड़ा है, धर्म के लिए लोग कुर्बानी देते हैं।
ये नहीं, धर्म नहीं, पहले हमारा पेट है तो पेट के लिए कुछ चाहिए, अन्न चाहिए, रोटी चाहिए, कपड़ा चाहिए, मकान चाहिए कि हम जाएंगे मंदिर में पत्थर का घंटा बजाने।
आपके पिताजी क्या करते हैं?
मेरे पिताजी बिजनेस करते हैं, कपड़ा इंटर तक।
आप कितने पढ़े लिखे हैं?
हम
क्या करना चाहते हैं जीवन में?
हम यही चाहते हैं कि बिजनेस करें, आगे बढ़े, कुछ भी हम भी बनना चाहते हैं।
हिंदू राष्ट्र से आपको मतलब नहीं है?
हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र क्या, हिंदू है, हिंदू है।
तो वो जो जो अभी बाबा आए थे पटना में, उन्होंने कहा कि हम हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, तो उससे आपको, आप भी हिंदू हैं, कलावा बाने हो, तो आपको हिंदू राष्ट्र से क्या दिक्कत है?
बाबा बागेश्वर जिसको नाम आप लिया, हम तो नाम नहीं लेंगे, वो बाबा नहीं, वो तो नेता है। हमको लगता है कि भाजपा से हम तो कहेंगे कि उसको 2025 का मुख्यमंत्री चेहरा चेहरा उम्मीदवार खड़ा कर देता कि भाजपा में तो कोई नेता नहीं है।
कहाँ से? मध्य प्रदेश से?
अरे मध्य प्रदेश का बिहार से ही कर दे। बाबा को जब जब आते, जब दिए थे बयान जाते वक्त कि हम बिहार फिर आएंगे, तो बाबा मुख्यमंत्री का चेहरा हो जाए। क्या को तो नेता है, बाबा नहीं है। चमत्कार ये कर देंगे, वो कर देंगे। देखिए कहाँ तो ट्रेन हंसता हुआ।
तो मतलब आपके लिए मंदिर प्राथमिकता नहीं है, मंदिर बन रहा है ठीक है, आपके लिए प्राथमिकता है एजुकेशन, पढ़ाई लिखाई, दवाई।
बिहार के नौजवान, पूरे देश के नौजवान के एक ही मुद्दा है, रोजगार, रोजगार और शिक्षा, यही चाहिए और कुछ नहीं। अरे मंदिर,
और ये जो लोग जो जो तलवार लेके घूम रहे हैं, झंडा लेके घूम रहे हैं, धर्म रक्षक हैं,
ये बज, ये बजरंग दल वाले लोग हैं, ये नफरत फैलाते हैं देश में, एक दूसरे से लड़वाते हैं।
तो बजरंग दल में भी तो दलित पिछड़ा आदिवासी हैं, किसान हैं।
ये कहाँ कहाँ है उसको आप लोग देखिए, उसको मार कर भगाया जाता है। भाजपा में कौन है? वही लोग है, टोपी लोग है, जनेऊ
अब तो पिछड़ा पिछड़ा अध्यक्ष है बीजेपी का भाई।
एक आदमी को बनाने से क्या पूरे देश के पिछड़ों को क्या लोग समान?
लालू जी ने क्या कर दिया दलित पिछड़ों के लिए?
लालू जी ने जो किया है, देश के कोई नेता नहीं, लालू जी ने बोलने को, चलने को सिखाया है।
क्या कर दिया है? हाँ।
लालू उस व्यक्ति का नाम है जो व्यक्ति बोलने को सिखाया। लाल
खाली अपना परिवार का पेट भर रहे हैं, बेटा बेटी सबको एमएलए एमपी बना दिया।
नहीं, लालू जी ने ये जो लोग कहते हैं परिवारवाद, लालू यादव ने परिवारवाद से उठकर सभी बिहार को उन्होंने चलने बोलने सबको अधिकार दिलाने का काम किया। इससे कोई बड़ा कोई नेता काम नहीं किया। आज कुछ साल पहले हम लोग का उम्मीद नहीं था, हम लोग पंद्रह सोलह वर्ष का है, जब हमारे बाबा दादा कहते थे कि हम लोगों को खटिया पर बैठने नहीं दिया जाता था।
यादवों को,
यादव नहीं, पूरे जातियों को,
यादव तो क्षत्रिय हैं भाई।
क्षत्रिय से मतलब नहीं है, यादव ठीक है वीर है, लेकिन नीच जो जातियाँ के माँ
अच्छा, यादव वीर है और बाकी लोग कमजोर हैं।
नहीं, ये तो नहीं, सब जातियाँ अपने अपने के लिए वीर है, लेकिन लालू जी ने गरीबों को चलने को सिखाया। लालू जी ने बोल,
कौन खटिया पर नहीं बैठने देता?
यही जो बड़े बड़े जातियाँ हैं, जो भाजपा जी आप लोग कह रहे हैं कि वो लोग अपने आप को हिंदू समझते थे, कुछ साल पहले वो बैठने नहीं देते थे। लालू जी ने एक बार बोला सभी गरीबों से कि आप लोग इस तरह चलो, इस तरह बोलो, आवाज़ मांगो। सभी
मोदी जी ने कुछ काम तो अच्छा किया है।
मोदी जी ने बिल्कुल कोई काम अच्छा नहीं किया। उन्होंने जो भी किया, हिंदू के नाम पर वोट लिया, नौजवान मंदिर के नाम पर वोट लिया, मस्जिद के नाम पर वोट लिया। आप देखिए, रेल बेच दिया, सेल बेच दिया, जो भी है कंपनी वो बेच दिया।
तो सरकारी नौकरी क्यों चाहिए? पकौड़ा तलो, अपना बिज़नेस करो।
यही
कह रहे हैं बिजनेसमैन बनने के लिए कह रहे हैं मोदी जी।
वही तो जो एजुकेशन किए हैं, जो ये इंटर बीए किए हैं, वो लोग आज सड़क पर ठेला पर अपना पकौड़ा छान रहे हैं।
तो उसमें क्या बुराई?
क्या बुराई है? इसलिए तो नौजवान मन बना लिया है। जनता नेता भी बनाती है, जनता सड़क पर भी लाना चाहती है। एसी के घर में जो लोग रह रहे हैं उनको 24 में जनता सड़क पर लाने के काम करे।
पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन हुआ है, डंका बज रहा है।
कौन डंका बज रहा? पूरा देश नौजवान, पूरा देशवासी नरेंद्र मोदी और भाजपा को गाली दे रहा है। कुछ लोग जो अपने आप को कहते हैं हम विकास किया, सत्तर साल में जो कांग्रेस ने किया वो सत्तर साल के बीजेपी ने बेच दिया। देखिए बड़े बड़े कंपनियां बेच दिया, एलआईसी बेच दिया, जिसमें
अरे बेच नहीं दिए हैं, उसमें इन्वेस्टमेंट आ रहा है, उसको और बढ़िया कर रहे हैं, बढ़िया बना रहे हैं।
तो जनता के पैसे से ही बढ़िया कर रहे हैं, अपने पैसे से कहाँ की, अपने फंड से क्यों जो महीना मिले वो कह दे कि जनता को हम दान करते हैं,
वंदे भारत चल रहा है, ट्रेन, एसी ट्रेन।
उससे कोई मतलब नहीं। क्या गरीब बिना किराया के कोई एसी में कोई ट्रेन में सफर करता है क्या? पैसा नहीं लगता है, किराया नहीं लगता है, टिकट नहीं लगता है?
अरे तो गरीब आदमी ठेला भी चलाए, चाय बेचे, पढ़ना लिखना ज़रूरी है।
बिल्कुल। लो क्या गरीब का अधिकार ना है पढ़ने का? गरीब का मन नहीं है कि मुख्यमंत्री बने।
तो, तो सब दलित पिछड़ा आदिवासी पढ़ लिख लेगा तो ड्राइवरी कौन करेगा, सब्ज़ी कौन बेचेगा, भैंस कौन पालेगा, दूध कौन निकालेगा, है मजदूरी कौन करेगा? आप लोग एकदम जाति व्यवस्था को नहीं मानते हो, वर्ण व्यवस्था को।
व्यवस्था नहीं। देखिए मोदी जी को हटाना है बिल्कुल है, और नीच भी जाति जो महादलित भी वो भी चाहता है उसका बेटा।
अच्छा तुम भी तुम भी किसी को नीच कह रहे हो, तुम भी जातिवाद को मानते हो।
हम लोग जातिवादी नहीं करते हैं। जो माने महादलित हुआ, जैसे महादलित तो बनाया हुआ है, महादलित अति पिछड़ा, वो भी चाहता है कि वो मुख्यमंत्री बने। भाजपा देखिए, भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष कौन है?
सारा दलित पिछड़ा जो है ना, सब बीजेपी के साथ जा रहा है।
नहीं, ये गलत बात है। पूरा बिहार हो, देश के जो जनता मुंड बनाई है, चौबीस में बदलाव होगा। बिहार से जब जब आंदोलन हुआ है तब से
अरे नीतीश जी तो महीनों में पार्टी बदलते रहते।
नहीं। देखिए पार्टी बदलना और क्या करना, वो नीतीश जी ने अब की बार जो गठबंधन हुआ है, मेन फ्रंट का गठबंधन हुआ, ये अब कभी ना टूटेगा ना हिलेगा। जो खामा गड़ गया है वो आजीवन भी रहेगा।
सोचिए बिहार के जो जो हिंदू हैं वो इस तरह से उनका माइंडसेट है। लालू यादव ने बहुत काम किया है और सोशल जस्टिस को लेकर, चाहे लालू यादव हो, रामविलास पासवान हो, नीतीश कुमार हो, ये तीन ऐसे नेता रहे हैं। शरद यादव की कर्मभूमि रही है बिहार, ये जन्मभूमि नहीं है। यहाँ से आप सोचिए जॉर्ज फर्नांडिस हो, मधु लिमये हो, ऐसे तमाम नेताओं ने यहाँ चुनाव लड़ा है, चुनाव जीते हैं।
और सोशल जस्टिस की धरती है ये, सामाजिक न्याय की धरती है। और यहाँ पर आप किसी को जाति धर्म के नाम पर बरगला नहीं सकते हैं। यहाँ के लोगों की प्राथमिकताएं आज भी नौकरी है, बेहतर ज़िंदगी है, बेहतर समाज है। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि तो टीवी अखबार नहीं देखते हो आप?
बिल्कुल, हम टीवी पर अखबार देखते हैं।
तो टीवी पर तो दिन रात हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम बीजेपी को जीता जीतते हुए दिखाया जा रहा है।
तो लोग देखिए, आज का जो मीडिया है वो बीजेपी का है, जो बड़े बड़े मीडिया है, जो भी कुछ मीडिया है, जो उस मीडिया को कब्जा में किया है, जो काम हो रहा है, जनता आवाज़ उठाती उसको नहीं, सिर्फ मोदी जी का भाषण, मोदी जी का झूठला।
कितनी उम्र है आपकी?
मेरा अभी सोलह साल है।
बताइए, 16 साल के बिहार का ये युवा अति पिछड़े समाज से रिजर्वेशन के पक्ष में हो कि खिलाफ हो?
नहीं, पक्ष में, या माने वहीं में जो एथी है।
तो ये बिहार है भैया, यहीं से हम लोग भी निकले हैं। बिहार में लोग कहते हैं कि उड़ती चिड़िया को हल्दी लगता है। अगर बिहार में बीजेपी अपनी सरकार बना लेती है विधानसभा, तो फिर उसके लिए देश जीतना सबसे आसान काम होगा। 2024 में क्या होगा, बिहार यूपी दो ऐसे राज्य हैं जहां से केंद्र के सत्ता की जो सीढ़ियां हैं वो तय होती है। 80 सीटें हैं यूपी में, 40 सीटें हैं बिहार में। अगर यहाँ जो पार्टियां फ्लॉप, अगर बीजेपी फ्लॉप करती है, पिछली बार उनचालीस सीटें थी बीजेपी गठबंधन को, 80 सीटें हैं यूपी में। अगर यूपी बिहार दो ऐसे राज्य हैं, अगर ये दो राज्य बीजेपी के हाथ से निकल जाते हैं तो फिर बीजेपी के लिए मुश्किल होगी। लेकिन जो बिहार के हिंदू हैं, कट्टर हिंदू सब, वो कैसे सोच रहे हैं वो आप समझ सकते हैं। शंभू कुमार सिंह, National Dastak, Patna.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।